असम के जोरहाट जिले के एक अंतिम संसकार स्थल ने सांप्रदाइक सोहार्द की मिसाल कायम की है इस जगह के बारे में जो अनोखी बात है वो ये है कि इसी के अंदर हिंदू, मुसलिम और इसाईयों का अंतिम संसकार किया जा रहा है हिंदूों का शवदाह किया जाता है मुसलिम और इसाई एक ही कबरिस्तान में तफन किया जाते हैं ये सिलसला पिछले कई दश्कों से चला आ रहा है जोर हाट जिले के टीटा बार अनुमंडल के तहट गोरा जान में जो शमसान है वा निश्चित रूप से संप्रदाइक सोहार्द का एक उदाहरन है खास कर ऐसे समय में जब देश भर में धार्मिक और सहिशनुता आज के दिन का रिवाज बन गिया है गोर जान के एक भुखंड पर हिंदूओं, मुसल्मानों और ईसाईयों के अन्तिम संसकार की ववस्था पिछले कई दश्कों से चली आ रही है और वहां के निवासियों को इसे लेकर कोई शिकायत नहीं है जोरहाट शहर से लगभग 44 किलोमेटर पहले बोर होला इस्थित गोर जान का ये अन्तिम संसकार इस्थल नौ दश्कों से अधिक समझ से हिंदूओं, मुसल्मानों और ईसाईयों के अन्तिम संसकार का साक्षी रहा है यह हमारा समशान है यहां हिंदू, मुसलिम और ईसाई, तीनो धर्मों के लोगों का अन्तिम संसकार होता है सम्सान को बाटने वाली बस एक छोटी सिनाली है कोई अवरोद नहीं है लेकिन सिर्फ एक छोटी सिनाली है जो तीनो धर्मों के लिए अंतिम विस्रा मस्थल्ग को चिन्नित करती है तीनो धर्मों से जुड़े लोग अपने सभी धार्मिक संसकार पूरे करके अपने मृत रिष्टेदारों का यहां अंतिम संसकार करते हैं सभी धर्मों की लोग यहां इन तीनो धर्मों के लोगों के दा संसकार में शरीक होते हैं चाहे किसी भी धर्म का व्यक्ति हो हम सब उसके अंतिम संसकार में भाग लेने के लिए आते हैं हम शम्शान में हिंदूों के दासंसकार में हिस्सा लेते हैं और वे हमारे जनाजे में शामिल होते हैं जब कोई इसाई यहां दफनाया जाता है तो हम उस अनुस्ठान में भी भाग लेते हैं यह एक अनोखा विश्रामस्तल है एक दुरला विश्थल है हम सभी यहां एक ही नाव में सवार हैं सभी का एक ही जगह पर जाना भागे में लिखा हुआ है और वह है जमीन के नीशे मुझे लगता है कि सवनुठी व्रवस्ता का हर जगह पालन किया जाता है मैं हिंदू समुदाय से हूँ हम यहां इसाई, हिंदू और मुस्लिम तीनो धर्मों के लोगों का अंतिम संस्कार करते हैं यहां के समुदायों के बीच कोई धार्मिक विभाजन नहीं है तीनो धर्मों के लोग इस समसान में अपना अंतिम संसकार कर सकते हैं आम तोर पर सभी धर्मों के लिए हर जगह अलग-अलग अंतिम संसकार इस्थल है हलकि गोरजान का यह अंतिम संसकार इस्थल दूसरों की तुनला में अलग है धार्मिक विभाजन गोरजान के ऐस स्थान को अब तक नाकारात्मक रूप से प्रभावित करने में सफल नहीं हुआ है गोरजान में अतीद में धार्मिक टकराओं या घरना की कोई घटना नहीं हुई है गोरजान के लोग मिर्तकों के दाह संस्कार के सामंजस्य पूर्ण तरीके को बनाय रखने में सफल रहे हैं जोनके पुरवजों की ओर से 1933 में शुरू किया गया था